दोस्तों, आज हम बात करेंगे Hardcoat lens और ARC lens में क्या डिफरेंस है, इन दोनों में क्या अंतर है। यदि आप चश्मा लगाते हैं या आपके घर में कोई चश्मा लगाता है तो आपको कौन सा लेंस लेना चाहिए। तो दोस्तों, मैं अभय, कंसल्टेंट ऑप्टोमेट्रिस्ट, आप सभी का मेरे YouTube channel healthy eye official में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को subscribe कर लें, जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगों को पहले मिल सके। अब हम बात करते हैं Hardcoat lens और ARC lens के। तो दोस्तों, ये दोनों लेंस फाइबर के होते हैं, साथ ही बिल्कुल लाइट वेट लेंस होते हैं। नेक्स्ट अगर बात करेंगे तो जो हमारा Hardcoat lens होता है, इसमें आपको सामने से ग्लेयर, सामने का रिफ्लेक्शन इसमें आपको वाइट कलर का दिखाई देगा। और जो ARC lens होता है, इसमें सामने का रिफ्लेक्शन आपका यदि किसी भी कलर की कोटिंग का दिखाई देता है, जैसे ग्रीन, ब्लू, मजेंडा या जो भी कोटिंग आपको दिखाई देती है, इसमें सामने से लाइट का रिफ्लेक्शन जिस भी कोटिंग का दिखाई देगा वो आपका ARC lens होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Hardcoat lens की। तो जो हमारा Hardcoat lens रहता है, इसमें आपके स्क्रैचेस ARC lens की अपेक्षा कम आते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि इसमें कोई भी कोटिंग नहीं रहती, जिसकी वजह से हमें स्क्रैचेस दिखाई नहीं देते, हमें पता नहीं चलता कि स्क्रैचेस हैं या नहीं हैं। कोटिंग ना होने की वजह से इसमें फिंगर टिप के निशान भी नहीं पता चलते, यदि फिंगर गलती से लग भी गया तो उसके भी निशान नहीं आते। जबकि ARC lens में कोटिंग होती है, इसकी वजह से थोड़े स्क्रैचेस Hardcoat lens की अपेक्षा ज़्यादा दिखते हैं कोटिंग होने की वजह से, साथ ही फिंगर के निशान भी आसानी से दिख जाते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो जो हमारा ARC lens होता है, इसे हम antiglare lens भी बोलते हैं। तो ये आप ड्राइविंग में यूज कर सकते हैं, इसमें सामने से ग्लेयर नहीं लगेगी, जबकि Hardcoat lens में आपको सामने से ग्लेयर पता चलेगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो हमारा Hardcoat lens होता है, अगर आपने कोई Hardcoat lens का चश्मा लगाया हुआ है तो आप अगर उसमें सामने से लाइट डालेंगे तो उसमें आपकी आई ना दिख करके लाइट का रिफ्लेक्शन दिखता है। जबकि आपका जो ARC lens होता है उसमें आप अगर लाइट डालेंगे तो उसमें रिफ्लेक्शन ना दिख करके आपकी आई दिख जाती है। लेकिन कुछ जो नॉर्मल ARC lens होते हैं, जो विदाउट कोई ब्रांड ARC lens होते हैं, उसमें थोड़ा बहुत रिफ्लेक्शन दिखता है। अगर आप अच्छी क्वालिटी, अच्छे ब्रांड का लेंस यूज करते हैं तो उसमें बिल्कुल भी आपका रिफ्लेक्शन नहीं दिखेगा। साथ ही जो Hardcoat lens होते हैं, अगर आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे, हल्का सा रोटेट करके चश्मा देखेंगे, आप मूव करके देखेंगे तो इसमें हल्का सा शैडो नज़र आएगा, जबकि ARC lens में आपका बिल्कुल शैडो नहीं नज़र आता है। तो दोस्तों, इस तरह से मैंने Hardcoat lens और ARC lens के बारे में कई सारे डिफरेंस बता दिए हैं आपको। अब बात आई कि आप क्या सजेस्ट करेंगे, मैं क्या सजेस्ट करूंगा। तो दोस्तों, जिन लोगों का वर्क धूल के एरिए में ज़्यादा है या जो बच्चे फर्स्ट टाइम चश्मा यूज कर रहे हैं, सही से हैंडल नहीं कर पाते, तो वो लोग Hardcoat lens यूज कर सकते हैं। अगर आप चश्मे को अच्छे से हैंडल कर पाते हैं, साथ ही अगर आप ड्राइव करते हैं रात के समय में, तो आप ARC lens ही यूज करिए, जिससे कि ग्लेयर कम हो सके। तो दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरे आगे आने वाले वीडियो आप लोगों को मिलते रहें। धन्यवाद।